नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे शनि का जो भ्रमण कुंभ राशि में होने जा रहा है दिनांक 18 जनवरी 2023 को, उसका जो प्रभाव होगा वह प्रभाव आपके राशि पर मतलब वृश्चिक राशि पर किस प्रकार का होगा, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि ध्यान में लेने आवश्यक है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि प्रत्यक्ष रूप में अमल करनी चाहिए, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों पर यह जो शनि का भ्रमण कुंभ राशि में होने जा रहा है उसका जो प्रभाव होगा वह किस प्रकार का होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। तो आपके राशि के लिए शनि के बारे में अगर देखा जाए तो ये जो शनि है, ये शनि आपका तृतीयेश भी है और चतुर्थेश भी है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके राशि का जो स्वामी मंगल है उसका यह शत्रु ग्रह है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो जो शनि है वो आपके राशि के लिए अशुभ ग्रह माना जाता है। जैसे कि ये अब तक ये आपके तृतीय भाव में मकर राशि में भ्रमण कर रहा था और अब ये आपके चतुर्थ भाव में कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। तो अब तक जैसे देखा जाए तो आपने पिछले दो ढाई साल में एक नया ही जो बात, मतलब आपका जो भी करियर है उसके बारे में कुछ शुरुआत की होगी या फिर नया कुछ आपने शुरुआत किया होगा जो कि करियर से ज़्यादा रिलेट करने वाला हो, और स्टडी ग्रोथ भी आपने देखी होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कुछ नई सीख आपने पिछले करीबन ढाई से तीन साल में आपने ली होगी। तो ये बात, ये जो शनि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, इस वजह से आपने इसका अनुभव किया था। और को, कोई भी ग्रह, कोई भी अशुभ या फिर पाप ग्रह खास करके अगर आपके तृतीय भाव में भ्रमण करता है तो वो अच्छा माना जाता है, यद्यपि वो आपके राशि का शत्रु ग्रह हो तो भी। तो ये जो शनि का भ्रमण आपके, आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा था, तो नॉर्मली देखा जाए तो करियर के मामले में या फिर आपके लिए कोई नया क्षेत्र में आपने इंटर की होगी पिछले करीबन दो ढाई साल में। और गृहिणी वर्ग या फिर विद्यार्थी वर्ग के बारे में भी देखा जाए तो गृहिणी वर्ग के बारे में भी अगर देखा जाए तो उनका जो काम था वह फिर घर के साथ, घर के जो लोग हैं उनके साथ जो रिएक्शन इंटरेक्शन थी वो भी काफ़ी अच्छी देखी गई होगी। या फिर जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी देखा होगा कि उन्होंने वो जो भी शिक्षा ले रहे हैं उसमें भी काफ़ी अच्छे उन्होंने परफॉर्म की होगी। लेकिन अभी जैसे कि ये जो शनि है वो शनि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, स्वयं के राशि में भ्रमण कर रहा है, लेकिन चतुर्थ भाव जो है वो शनि का अपना भाव माना नहीं जाता। तो इस लिहाज से देखा जाए तो दो तीन बातें हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। घर के जो मामलात है, घर का घर की जो परिस्थिति है उसमें छोटी मोटी बातें या फिर स्ट्रेस या फिर टेंशन वाली परिस्थितियां हैं वो देखी जाएगी। अब यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि ये जो स्ट्रेसफुल या फिर टेंशन वाली जो परिस्थितियाँ रहेगी वो बहुत बड़ी नहीं रहेगी, लेकिन जिसे हम बोलते हैं कि साइलेंट, मतलब आपको पता नहीं चलेगा लेकिन आपके मन में यह बात रहेगी कि घर पर कोई ना कोई तो प्रॉब्लम है, कुछ ना कुछ तो बातें चल रही है, आप उसमें खुश नहीं हो। मतलब बाहर के जो व्यक्ति होंगे उनको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि घर में क्या चल रहा है, लेकिन आप खुश नहीं रहोगे। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आप इतना सेटिस्फाई नहीं रहोगे, उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन होगी वो नॉर्मल नहीं रहेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि हर दिन जाके कुछ झगड़े हो रहे हैं या फिर प्रॉब्लम हो रही है, ऐसी बातें बिल्कुल भी नहीं रहेंगी। लेकिन एक तनावपूर्ण शांतता जिसे हम कहते हैं वो आप फील कर सकते हो। तो यही बात होती है यदि शनि आपके चतुर्थ भाव में होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, घर से रिलेटेड कोई बड़ी बात नहीं हो पाएगी। जैसे कि अगर आप कोई अगर आप कोई नया घर लेना चाहते हो या फिर एग्जिस्टिंग घर जो घर है वो अगर आप बेचना चाहते हो, उसमें कुछ रिनोवेशन करना चाहते हो, तो ये जो जो बातें हैं वो ईजीली नहीं होगी। उसी प्रकार आपके घर के जो बुजुर्ग व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में आपको ध्यान देना होगा। खास करके आपकी जो माता जी है उनके स्वास्थ्य के बारे में आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। तो ये बात जान लीजिए, ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। उसी प्रकार ये जो शनि है, यह शनि तृतीय दृष्टि से आपके षष्ठ भाव को देखेगा, दशम दृष्टि से ये आपके कर्म भाव को देखेगा, सप्तम दृष्टि से आपके दशम भाव को देखेगा और दशम दृष्टि से ये आपके राशि को ही देखेगा। तो यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अगर आप स्वास्थ्य के बारे में परेशान हो, क्योंकि आपकी जो राशि है नॉर्मली आपकी राशि को स्वास्थ्य के बारे में छोटी मोटी परेशानियां रहती है, तो अगर कोई इस प्रकार की मेडिकल हिस्ट्री है तो आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड, जैसे मैंने अभी कहा कि इसके पहले करीबन ढाई तीन साल में आपने कुछ नया जो कार्य क्षेत्र है वो रिलेट किया होगा या फिर उसमें आप कार्य एक्टिव रहोगे, तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन नहीं लेना। आपको लग सकता है कि जो कार्य क्षेत्र में आप हो वो अच्छा नहीं है, वो बदलना चाहिए, उसमें चेंज करना चाहिए, तो ऐसी बात आने वाले ढाई से तीन सालों में बिल्कुल भी नहीं करना, जब तक कि जो शनि आपके चतुर्थ भाव में या फिर कुंभ राशि में भ्रमण कर रहा है। उसी प्रकार ये जो शनि है वो शनि दशम दृष्टि से आप ही के राशि को आप ही के राशि को देखेगा। तो होता क्या है कि जब भी शनि आपके राशि को किसी भी राशि को देखता है तो लॉ ऑफ इंटरेस्ट जिसे हम कहते हैं वो हो जाता है। मतलब जीवन में किसी प्रकार की जो बातें उसमें इंटरेस्ट आदमी का जो है वो खत्म हो जाता है या फिर उसे इंटरेस्ट नहीं रहता, सब मोहमाया है, तो वैराग्य की जो भाषा है वो जो व्यक्ति है वो जल्दी बोल जाता है। तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि ये जो बातें हैं, ये जो ये जो आपकी मानसिकता रहेगी वो सिर्फ और सिर्फ जो शनि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। मतलब आपको लग सकता है कि आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपके अटैचमेंट नहीं है, आपके खुद के साथ भी अटैचमेंट नहीं रही, या फिर आपके जो इनकम है उसमें भी बातें जो है वैसा आप चाहते हो इस प्रकार के नहीं हो रहे हैं। लेकिन इससे ज़्यादा कुछ आप इससे ज़्यादा कुछ स्ट्रेस या फिर टेंशन नहीं लेना, क्योंकि इसका जो प्रभाव है वो बहुत एक्सट्रीम लेवल तक नहीं जाएगा, वो टेम्पररी इफेक्ट है। और जब भी इस शनि के शनि के साथ मंगल राहु या फिर मंगल शनि या फिर मंगल शनि रवि इस प्रकार के ग्रह योग है, तब भी आपको ये जो मैंने बातें बातें कह रहा हूँ वो थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल तक जा सकती है। लेकिन उसका जो प्रभाव होता है वो सिर्फ पाँच दस दिनों तक देखा जाता है। जो जो हर महीने के हम जो राशि भविष्य अपलोड करते हैं उसमें इस प्रकार के जो भी योग है उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो दी जाएगी। लेकिन नॉर्मली अगर देखा जाए, जैसे मैंने कहा कि तृतीय भाव में मंगल था, तो इसका बड़े तौर पर अगर आपने देखा होगा कि आपने कुछ नए क्षेत्र में एंटर किया है और उसमें आप कार्य प्रवण हो, तो वही जो बात है वो करीबन आने वाले ढाई सालों में, दो से ढाई साल में आप अनुभव कर सकते हो। घर का जो मामला है उसमें आप अनुभव कर सकते हैं कि घर का जो मामला जो भी आपने सोचा था उस प्रकार से बातें नहीं हो रही है। लेकिन उससे ज़्यादा चिंतित नहीं होना, क्योंकि ये जो बातें हैं वो होती रहती है, छोटी मोटी बातें, लेकिन उसका कुछ बहुत बड़ा प्रभाव आपके जीवन पर नहीं होगा। अगर ऐसी कोई बात होती है तो बिल्कुल भी मायूस नहीं होना। अब ये जो शनि है, जैसे मैंने कहा कि ये जो शनि है वो करीबन 18 जून 2023 से लेकर इकत तीन नवंबर 2023 तक ये वक्री रहेगा। उसी प्रकार 30 जून 2024 से लेकर करीबन 16 नवंबर 2024 तक ये फिर से वक्री होगा। तो जब भी शनि वक्री आपके चतुर्थ भाव में होगा तो जो भी मैंने अभी बातें गिनवाई उसमें थोड़े स्ट्रेस या फिर टेंशन आपको दिखाई दे सकते हैं। उसी प्रकार ये जो शनि आपके तृतीय भाव में था, जैसे मैंने इसके पहले कहा कि आपने किसी नए इसमें इंटर किया होगा जो भी आपका, उसी प्रकार आपके जो भाई बहन होंगे उनके साथ भी आपके छोटे मोटे बातों के लेकर तकरार हुई रहेगी या फिर उनके जो इनके साथ आपके जो रिलेशन मेंटेन थे उसमें भी खटास आई होगी। तो ये जो बातें हैं वो होती है, लेकिन उसमें जो पॉजिटिव था कि आपने कुछ नया, कुछ करियर के बारे में नया कुछ ईजाद किया होगा या फिर उसमें आप एंटर किए होंगे। तो ये जो चतुर्थ भाव है उसमें घर का जो मामला है उसमें आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी, उसी प्रकार आपका जो कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में और नेगेटिव अप्रोच जिसे हम कहते हैं वो बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अब जैसे कि ये जो शनि है, यह शनि करीबन 18 जून 18 जनवरी से 18 जनवरी 2023 से लेकर करीबन ती, 30 मार्च 2025 तक ये आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर इस दरमियान जो गुरु और राहु इसका जो भ्रमण है वो भी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि जो गुरु है वो आपके राशि के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह होता है और कोई भी जो आपको इफेक्ट मिलता है वो किसी एक ग्रह के कारण नहीं मिलता, वो टीम इफेक्ट होता है। तो इसी वजह से हम जो दो बड़े ग्रह है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। जैसे कि जो गुरु है, यह गुरु आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक तेईस अप्रैल 2023 के बाद ये आपके षष्ठ भाव में मेष राशि में भ्रमण करेगा। तो अब तक आपने देखा होगा कि पैसे के मामलात में कोई बड़े प्रॉब्लम या फिर दिक्कत आपको नहीं आ रही है। उसी प्रकार अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो भी जो बातें हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से बन रही है। अभी का अगर समय, अभी का जो समय चल रहा है उसके बारे में देखा जाए तो पिछले करीबन दो से तीन महीने में, मतलब करीबन नवंबर, दिसंबर और जनवरी, ये जो अभी चल रहा है उसमें आप में और आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें बहुत सी बातों में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं। हालांकि आप दोनों में जो स्ट्रेस टेंशन की जो बात चल रही है वो करीबन तीन चार पाँच महीने से चल रही है। तो अब मतलब जनवरी के करीबन बीस बाईस तारीख के बाद ये जो स्ट्रेस टेंशन है वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल हो जाएगी। लेकिन ये जो शनि का जो मैंने मामला बताया इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। जैसे कि हम चर्चा कर रहे थे गुरु के मा, मा, मामले में, तो आपने अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड ट्रेड करते हो तो वहां पर भी आपने कुछ अच्छे फायदे देखे होंगे। लेकिन ये गुरु जैसे कि दिनांक करीबन तेईस अप्रैल के बाद ये आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। तो जो सभी बातें हैं उसमें प्रॉब्लम, क्योंकि गुरु के लिए षष्ठ जो भाव होता है वो शुभ फलदायी माना नहीं जाता। यद्यपि गुरु आपके लिए मतलब आपके राशि के लिए शुभ फलदायी है, लेकिन वो अपने अशुभ स्थान में भ्रमण करेगा दिनांक तेईस अप्रैल से। तो उसके बाद थोड़ा सा आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है, तो ये बात जान लीजिए। और गुरु का जो भी मतलब पॉजिटिव जो एस्पेक्ट आपको मिल रहे थे उसमें काफ़ी थोड़ा जिसे हम कम माइनस जो है बातें हैं वो हो सकती है, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि जो गुरु का जो बल आपको मिल रहा था वो इतना नॉर्मल नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो गुरु है वो पंचम दृष्टि से आपके दशम भाव को देख रहा है, तो आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कोई बड़ी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने नहीं मिलेगी। जैसे कि शनि जो है वो भी सप्तम भाव, सप्तम दृष्टि से आपके दशम भाव को देख रहा है, लेकिन गुरु का जो बल है वो आपको मिलेगा, इस वजह से कोई बड़ी दिक्कत आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड नहीं मिलेगी। लेकिन पैसे की जो कमियां हैं, आपके जो खर्चे हैं वो बढ़ सकते हैं, क्योंकि जो गुरु है वह सप्तम दृष्टि से आपके व्यय भाव को देख रहा है, तो बस वहीं पर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो राहु है वो राहु भी आपके षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक इकतीस अक्टूबर के बाद ये जो राहु है वो आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो करीबन यह जो संपूर्ण साल है दो हज़ार तेईस का, इसमें आपको बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहना होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपको स्वास्थ्य के बारे में तकलीफें आ सकती है। अगर स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस है तो उसके जो उसके बारे में आपको डॉक्टरी इलाज करना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि जो राहु है वो भी और इस प्रकार की कुछ व्याधियां या फिर प्रॉब्लम आपको आ सकते हैं जिसका रीजनिंग होना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो शनि का जो भ्रमण है वो आपके लिए जो शुरुआत का जो एक साल का जो भ्रमण है दो हज़ार तेईस का, वो आपके लिए थोड़ा सा महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि जो गुरु है वो गुरु भी आपके षष्ठ भाव में होगा, राहु भी आपके षष्ठ भाव में होगा। राहु हालांकि इकतीस अक्टूबर के बाद वो आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और जो गुरु है वो गुरु करीबन इक्कीस मई दो हज़ार चौबीस के बाद आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा, जो कि नॉर्मली अगर कंपेरेटिवली देखा जाए तो षष्ठ भाव से ज़्यादा आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। लेकिन इस दो हज़ार तेईस में आपको ध्यान देना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। उसी प्रकार यदि आपकी वृश्चिक राशि है और यदि आपका जो रवि है वह रवि यदि धनिष्ठा या फिर शततारा का नक्षत्र में है तो आपको बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहना होगा। तो इन बातों पर ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था वृश्चिक राशि के लिए शनि का जो भ्रमण आपके चतुर्थ भाव में या फिर कुंभ राशि में होने जा रहा है, उसका जो प्रभाव किस प्रकार का होगा, इस विषय पर चर्चा। आपको वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।